यो दोस्तों वेलकॉम है आपका अपने यूट्यूब चैनल फैक्टी गाइड में दोस्तों आज हम बात करेंगे दुनिया के दर्स सबसे खतरनाक माने जाने वाले जानवारों के बारे में जिनके बारे में जानकर आप जोग जाएंगे ये सबी जनवर इतने खत्रनाग हैं कि लोग से इनके बारे में सुनकर ही डर जाते हैं कुछ लोग इसे सच मानते हैं तो कुछ अफ़ा लेकिन इस वीडियो को पुरा देखकर आप इन पर विश्वास करने लगेंगे बस आपसे रिक्वेस्ट लेए इस वीडियो को अग्दम आपने कई मूविस में देखा होगा लेकिन कुछ लोगों इसे रियल लाइफ में देखने का दावा किया है ग्रीक कहानियों की माने तो इन घोडों के सर पर एक लंबा तस्विंग होता था जिनमें बहुत सारी सक्तियां हुआ कर दी थी इन्हें युनान के देवत्वा का वहन माना जाता है और कहा जाता है कि जिसने भी इनका खून पी लिया वे हमेश्या के लिए अमर हो जाता है लोगों का मानना है कि यह जानवर अभी धरती पर मौजूद है और कभी इनसानों के सामने नहीं आता क्योंकि वे इनके खून के लिए इनका शिकार कर लेते हैं कोईट जल कोटलस यह बड़ा से जनवर दुनिया का सबसे बड़ा उनने वाला जनवर था जो डाइनसोर के समय में हमाई प्रत्वी पर मौझूद था आपको लगता होगा प्रत्वी पर सबसे बड़ा जनवर डाइनसोर थे लेकिन आप यह जानकर चोग जाएंगे कि यह उन से 20 मिलियन सालों पहले से लेकर 3 मिलियन सालों पहले तक पूरे समुद्र पर राज करता था यह शार्क सतर साल तक जीवित रह सकता था और इनकी प्रजातियां समुद्र के गहरे पानी में हुआ करती है इसकी लंबाई 60 फिट की है और यह पूरी तरह से मान सहरी है जो सबसे बड़ा साप कौन सा है तो आप जवाब दोगे ग्रीन एनाकॉंडा परन्तु आज हम आपको दिखाएंगे दुनिया का सबसे बड़ा सांप टाइटन और बोवा जो पलक जह पेकते ही एक हेलिकॉप्टर को नीचे गिरा सकता है इसका तरनाक अजगर की लंबाई 42 फ दिखा होगा और सुना होगा जो हजरों साल पहले राजाओं की साहता लड़ाई में करते थे इस जानवर की आधा शरीर पक्षी और आधा शरीर शीर जैसा होता था जो अपने से बड़े जानवर का शिकार आसानी से कर लेता था उसकी सबसे बड़ी ताकत उसके पंक थे ज से लेव में शेयर और पक्षियों के जीन्स को मिला कर बना सकते हैं पर क्या प्रक्रतिव हैं साथ छेड़ चार करना सही है दोस्तों आप में कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे सकते हैं हिपोकेंपस घोड़े जैसे दिखने वाला इस जानवर को कई बार समुद्र की गेराई में देखा गया है इस जानवर अपने अजीबों गरीब शारीर के लिए जाना गया है इसका आदासरी घोड़े का और आदासरीर मसली जैसा होता है पुराणिक किताबों के अनुसार उखता सबूत तो नहीं है पर आपको युनान की पुरानी किताबों में इन्हें देख सकते हैं साइक्लॉप्स कुछ लोग इसे सही मानते हैं तो कुछ लोग इसे कालपनिक लेकिन पुराने कताओं की माने तो देवताओं को साइक्लॉप्स से लड़ते हुए दिखाया गया ह क्रीक सब्वेता में भी इनके होने का सबूत मिलता है कई जगों पर इन्हें पुराने समय में देखा गया है ये इनसानों जैसे दिखाई देते थे पर इनसानों से काफी बड़े और इनके एक ही आँख हुआ करती थी और दिखने में भी काफी भयान्यक लगते थे लो लॉंग क्रोकोडाइल ये दुन्या के सबसे बड़े मगरमचों में से एक है जो पानी में जाने वाले किसी भी जानवर यहां तक क्याती को भी मार सकते हैं ये खत्रनाक मगरमच जयदातर और स्टेडिया से बाहरी तरफ पाई जाते हैं इनकी लंबाई नियुत्तम 20 फीट और वजन 1000 किलो हो सकता है अर्जिंटिना स्वारस डैनाचोर के परजाती में अर्जिंटिना स्वारस सबसे बड़ा और खत्रना के एक उखार डैनाचोर आज से 95 मिलियन साल पहले कुरे दुन्या पर राज करता था इनकी लंबाई 117 फीट वो हाइट 15 फीट थी और इसका वजन एक लाग किलोग्राम था सोचिए अगर डैनाचोर और एक मगरमस का बच्चा हो सके तो वो कैसा दिखेगा ये बिल्कुल वेसाई दिखता था दिखने में ये जीव बड़े से एक मगरमस जैसा दिखता था मगर इसकी टांगे डैनेसोर की तरह लंबी थी ये जीव आकार में 21 फीट तक का होता था और इसके दांत और जबडे मगरमस से भी जाता सकती था लिते अगर ये जीव आज होता तो इसे आप धूर से देखकर भी नहीं भाग पाते क्योंकि ये इसकी टांगों की मदद से आपको पकड़ लेता डैनेसोर प्लस मगरमस का कॉम्बिनेशन बहुत ही जादा शक्तिसालियर खतरनाक बनता है इसलिए ये नमबो वन पर आता है और इसका जिकर परानी किताब में भी हुआ है दोस्तों उमेद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी आ लाइक और शेर कर लेना हमाई चलक सब्सक्राइब कर लेना आगे भी इस तरह की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद